नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम तुला लगन के जातकों के लिए दिसंबर का महीना क्या कुछ लेकर के आने वाला है इसके विषय में चर्चा करेंगे। और वीडियो बनाने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट है कि जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए मुड़ते हैं विषय की ओर। विषय है तुला लगन, दिसंबर का महीना और राशिफल। तो यहाँ पर सबसे पहले हम तुला लगन के जो जातक हैं उनका जो लग्नेश होता है उसके बारे में बात करेंगे। तुला लगन वालों के लिए जो शुक्र होता है वो आपका अष्टम भाव का स्वामी बनता है और आपका लगन भाव का स्वामी बनता है। और वर्तमान में जो शुक्र है वो 9 दिसंबर से मकर राशि में संचार करेगा और मकर राशि जो है वो आपके शुक्र जो है वो आपके चतुर्थ भाव में, मकर राशि मतलब आपके चतुर्थ भाव में संचार करता हुआ नजर आएगा इस महीने। अब लग्नेश का चतुर्थ भाव में जाना और वहां पर शुक्र को जो है वो मित्र ग्रह शनि की राशि में गया और शनि का सहयोग प्राप्त हो रहा है। तो शुक्र जैसा विलासप्रिय और भोग भोग विलास वाला ग्रह जब चतुर्थ भाव में जाता है तो व्यक्ति को जो है वो जो हमारा सुख स्थान होता है चतुर्थ भाव, तो सुखों की प्राप्ति कराता है, वाहन सुख यहाँ व्यक्ति को दिलाता है। उसके अलावा जो कृषि कार्य से जुड़े हुए हैं, क्योंकि एग्रीकल्चर को भी शुक्र रिप्रेजेंट करता है, तो एग्रीकल्चर लैंड से भी आपको यहाँ पर शुक्र से लाभ प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। जो लोग किसान हैं, जो किसी रूप से जैसे फ्लोरिस्ट हैं, फूलों का काम है आपका, या आप खेती बाड़ी करते हैं, तो वहाँ से धन अर्जन के साधन यहाँ बनते हुए नजर आएंगे। आपको जो है वो सुख इस महीने प्राप्त होता हुआ नजर आएगा, चाहे वो वाहन सुख हो, चाहे आप नए कपड़े इस महीने खरीद रहे हैं या किसी भी तरह सा आपको सुख और आराम की स्थिति शुक्र की बनी हुई है, क्योंकि लग्नेश का चतुर्थ भाव में जाना आपके सुखों में वृद्धि करता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा अष्टम भाव का स्वामी भी शुक्र बनता है और अष्टम भाव का स्वामी चतुर्थ भाव में गया है तो कहीं ना कहीं जो है वो आपको अंदर जो है वो गुप्त जो चीज़ें हैं या गुप्त, चाहे वो विद्याएं हैं, चाहे वो गुप्त धन है या गुप्त युतियां हैं या गुप्त तरीके हैं, उसमें व्यक्ति जो है वो माहिर होता हुआ नजर आएगा। क्योंकि लगन में मित्र ग्रह पर जाने पर जो है और साथ में शनि के जैसे प्लेनेट का साथ भी इसको मिल रहा है शुक्र को, तो शुक्र में इस तरह की चीज़ों में बढ़ोतरी देखी जा सकती है। और शुक्र जो है वो हमारी स्पाउस को रिप्रेजेंट करता है, लेडीज़ को रिप्रेजेंट करता है, तो शुक्र यहाँ पर जो है वो महिलाओं को कहीं ना कहीं खास तौर पर जो है वो गायनिक इश्यूज़ की समस्याएं इस महीने उनको देखने को मिल सकती है। और वैसे भी अष्टम भाव में तुला लगन वालों की राहु बैठा हुआ है, तो गायनिक इश्यूज़ जो है वो लेडीज़ को इस महीने देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं देवगुरु बृहस्पति की। तो देवगुरु बृहस्पति जो है वो 20 नवंबर से अपनी को मकर राशि को छोड़कर के कुंभ राशि में संचार कर रहे हैं। और तुला लगन वालों के लिए जो देवगुरु बृहस्पति होते हैं वो उनके थर्ड हाउस के और सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड बनते हैं। और तृतीयेश का पंचम में जाना और बहुत ही उत्तम स्थिति है। आपको जो है आपके पराक्रम में गुरु वृद्धि करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको भाई बहनों का सहयोग यहाँ प्राप्त होगा, छोटी यात्राएं आपको देवगुरु बृहस्पति कराने और पंचम भाव में जाने पर आपको जो है विद्या, ये जो प्रयासरत हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनको विद्या में लाभ मिलेगा, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में सफलताएं दिखला रहा है। उसके अलावा जो लोग अविवाहित हैं या शादी के लिए इंतजार कर रहे हैं तो देवगुरु बृहस्पति जो है वो मांगलिक कार्य करवाएगा और उनको शादी के योग भी बने हुए हैं। प्रेम प्रसंग देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में आपको कराता हुआ नजर आ रहा है। लॉटरी से, शेयर मार्केट से भी धन आपको यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति दिलाता हुआ नजर आएगा। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड होकर के पंचम भाव में गया है तो कहीं ना कहीं आपको शत्रुओं द्वारा भी थोड़ा सा धन का व्यय हो सकता है, ये कोर्ट लिटिगेशन, मुकदमा, इस तरह की स्थिति देवगुरु बृहस्पति की वजह से आपको देखने को मिल सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं सूर्य ग्रह की। तो सूर्य एकादश स्थान का इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड है और जो आपका सतारह दिसंबर तक वृश्चिक राशि में, जो कि आपका सेकंड हाउस में संचार करेगा। और यहाँ पर क्योंकि दो धन भाव जो होते हैं, इलेवेंथ हाउस भी हमारे धन भाव को रिप्रेजेंट करता है, जहाँ से हमारा धन आता है, लाभ स्थान जिसको कहते हैं, और सेकंड हाउस में एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ होती है कि धन का संग्रह या संचय जो होता है वो द्वितीय हाउस में होता है। और ऐसा धन जो संचित अवस्था में होता है उसको द्वितीय भाव से देखा जाता है। कुटुंब भाव भी वही है, हमारी वाणी का भाव भी वही है। तो यहाँ पर वाणी के सहयोग से और कुटुंब के सहयोग से आप व्यक्ति जो है वो धन अर्जन करता हुआ नजर आएगा। खास करके जो लोग जो अपने कुटुंब के प्रोफेशन से जुड़े हुए हैं उनको बहुत लाभ होने वाला है। उसके अलावा जो वाक अपनी बुद्धि और वाणी के प्रयोग से जो धन अर्जन करते हैं, आपके मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, कथावाचक हैं, तो उनके लिए या एडवोकेट्स हैं, उनके लिए भी जो है वो सूर्य की स्थिति बहुत उत्तम है। द्वितीय भाव में धन के उत्तम साधन ये आपके लिए क्रिएट कर रहा है। सतारह के बाद धनु राशि में जब देवगुरु बृहस्पति आपके पराक्रम सूर्य जैसा ग्रह आपके पराक्रम भाव में जाएगा तो आपके पराक्रम में वृद्धि कर रहा है, छोटे भाई बहनों का सहयोग यहाँ प्राप्त आपको होगा। लेकिन आपके जो पड़ोसी हैं, नेबर्स हैं, उनके साथ आपको थोड़ा सा संबंध जो है वो सुधार के चलने की आवश्यकता है। बॉस आपकी बात सुनेंगे और बॉस के साथ भी आपके संबंध मधुर इस महीने बने हुए नजर आ रहे हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं बुध ग्रह की। तो बुध ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड बनता है और आपका नवम भाव, भाग्य भाव का स्वामी बनता है। और बुध जो है वो अब 10 दिसंबर तक आपके द्वितीय हाउस में और उसके बाद आपके थर्ड हाउस में कुंभ राशि में चला जाएगा। तो भाग्येश का द्वितीय भाव में जाना जो है वो भाग्य में वृद्धि करता है। और यहाँ पर जो धन है, धन की बारिश है या जो धन का संग्रह है द्वितीय भाव में होगा। भाग्य की वजह से आपको धन मिलेगा जो कि आपके द्वितीय भाव में संग्रहित हो जाएगा किसी न किसी रूप में, जिसका आपको बाद में फायदा होने वाला है। वाणी हो गया, आपकी कम्युनिकेशंस हो गया, राइटिंग स्किल्स हो गया, उसके द्वारा भी आप धन अर्जन करते हुए नजर आएंगे। और उसके बाद जब ये आपके तृतीय भाव में चला जाएगा सतारह आपका दस दिसंबर के बाद, तो कहीं ना कहीं ये छोटी यात्राओं का योग बना रहा है, खास करके व्यापारियों के लिए उनको अपनी छोटी जर्नी करनी पड़ सकती है। फॉरेन से भी उनको लाभ होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड भी है, तो जर्नी पे आपका व्यय होता हुआ नजर आएगा। आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कार्य है तो वहाँ से भी बुध आपको लाभ दिलाएगा। वाणिज्य व्यापार में बुध की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं आपकी मंगल ग्रह की। तो मंगल जो होता है वो आपका द्वितीय भाव का स्वामी बनता है और आपका सप्तम भाव का स्वामी बनता है। सप्तम जो है वो आपका मार्केश होता है मंगल तुला लगन की कुंडली में। तो मंगल की दशांतर दशा प्रत्यंतर दशा चल रही होगी तो उनको बहुत संभल के चलने की जरूरत है। हालांकि मंगल इस महीने जो है वो स्वराशि का होकर के द्वितीय भाव में वृश्चिक राशि में संचार कर रहा है। तो यहाँ पर आपको जो आपके स्पाउस के द्वारा धन प्राप्ति होती हुई नजर आएगी, आपकी पत्नी के द्वारा आपको धन मिलने वाला है। यहाँ पर इस महीने कुटुंब का सहयोग आपको मंगल की वजह से मिलने वाला है। खासकर जो आपके भाई हैं, भाइयों का सहयोग इस समय पूर्ण रूप से मिलेगा और अपने कार्यों में आप सफलता प्राप्त करते हुए नजर आएंगे तुला लगन वाले। उसके बाद हम बात कर लेते हैं शनि ग्रह की। तो शनि, मैंने आपको कहा कि क्योंकि बृहस्पति से अब इसका विच्छेद हो गया है और शनि आपके चतुर्थ भाव में है, और चतुर्थ भाव जो होता है वो एक रात्रि का समय होता है जहाँ व्यक्ति सोता है। तो शनि का चतुर्थ भाव में होने का मतलब है कि आपको जो है वो अपने कोई बड़े काम के डिसीजंस लेने हैं या काम करना चाहते हैं बड़े, वो अगर आप शाम के समय जब संध्या हो जाती है उसमें करते हैं तो शनि आपकी यहाँ पे कार्य में मदद करेगा। प्रोफेशन में आप जो है वो शाम के समय अगर अपने मेल लिखनी है तो आप मेल जो है वो रात को लिख करके रखें, तो शनि आपकी यहाँ पे मदद करता हुआ नजर आएगा। हालांकि माता के स्वास्थ्य में थोड़ी कमी दर्शा रहा है, परंतु जो है कार्य व्यवसाय में इसकी स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है। शनि आपको यहाँ पे लाभ ही लाभ दिलाएंगे, शुक्र का सहयोग भी इसको मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं जो है वो आपका, आपकी जो माता की बहन है, आपकी मौसी हो गया, तो उसका सहयोग भी आपको प्राप्त होता हुआ इस महीने नज़र आ रहा है। राहु केतु की बात कर लें, राहु अष्टम भाव में है। अष्टम भाव में राहु की स्थिति अच्छी नहीं मानी जाती है, क्योंकि यहाँ पर ये आपको किसी तरह की गुप्त रोग प्रदान करता है या व्यक्ति को अचानक कोई एक्सीडेंट का योग बनाता है या जेल जाना हो गया, तो इस तरह की चीज़ों की स्थिति बनी हुई है राहु की वजह से। जिनको राहु की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर जैसे चल रही है तो उनको बहुत संभल के चलने का समय है तुला लगन वालों के लिए, क्योंकि राहु जो है वो आपके लिए कोई ना कोई शरारत खड़ी कर सकता है और अनएक्सपेक्टेडली जो आपने सोचा भी नहीं होगा वो इस तरह की कोई स्थितियाँ उत्पन्न होगी, चाहे वो आपकी बीमारी है, चाहे वो कोई शत्रुता है या कोर्ट या बॉस से कोई संबंध में खटास इस महीने आपको उत्पन्न कर सकता है राहु अष्टम भाव में।
केतु द्वितीय भाव में है तो कुटुंब के प्रति व्यक्ति जो है वो या अपने परिवार के प्रति में जो व्यक्ति अपने कर्तव्य होते हैं उनसे विमुख हो जाता है। केतु जैसा जो है वो सेपरेटिव ग्रह जो होता है व्यक्ति के मन में विमुखता उत्पन्न करता है। तो कुटुंब हो गया, घर परिवार के प्रति जो आपके उत्तरदायित्व है आप उनको अच्छे से इस महीने निभाइए, नहीं तो जो है वो केतु आपको परेशान कर सकता है। उसके अलावा केतु हमारे पुत्र का कारक भी होता है, तो पुत्र की तरफ से भी जो है वो इस महीने आपको थोड़ा सा कष्ट देखने को मिल सकता है तुला लगन वालों के लिए। तो ये था तुला लगन के जातकों के लिए दिसंबर के महीने का लेखा जोखा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.